तो गुड मॉर्णिंग क्लास वेलकम टो यूट्यूब चैनल अफ हलावा PCS आज जपने इस क्लास में वेक इंपोर्टन टॉपिक को डिसकस करेंगे जो कि हम जब मेडिवार लिस्ट्री पड़ रहे थे तो उस बीच में हमारा क्या हो गया था वो डिस्कॉंटी नियू हो गय आप लोग एक साइट है आप लोग सबी लोग को पता होगा सरकारी डिजल्ट का आप लोग उसे विजिट करते रही अब डिफरेंट वेकेंसि आनी क्या होगी स्टार्ट हो गई है तो उसमें जो भी आपके एलिजबिल्टी के हिसाब से रहे और जिसमें खास करके जीएस क जो आज कितना दो तारिक है एक तारिक को PCS का हराजस्तान PCS का वह भी गया उसके अंसर की भी आ गयी है तो जम लोगों ने भी दिया हराजस्तान PCS को वह जाये उस आंसर की को डॉड्लोड करके वहाँ साबना चेक करें और बताएं किसका कितना नंबर बन रहा है ठीक है त कि अपना को इस पोर्षन क्या है different departments इसको में लिखेंगे different describing": believing different departments and the go T कि इस सारे मारे लिखें डिपार्ट्मेन्ट इतनी इतने इक्तर्स के इन यहां में लोग ने यहां पर करता है जो होता कि quais री गरती थी उहां छलू ने मिदिल में रहेखा हुआ है और उसको found किस ने किया founded by या फिर headed by ठीक इसको आप यहां पे लिखिए किसी से डील कर रहा है दिवाने अपना डील करता है military department से दिवाने अर्ज क्या है military department से डील करता है और military का जो सबसे strong basis इसने स्टार्ट किया था बल्बन ने स्टार्ट किया था आपको याद हो का जहां लोग बल्बन पड़े थे तो उसमें लोगोंने क्या पढ़ा था policy of blood and iron वो policy किसकी थी बल्बन की policy थी ठीक है तो उसने क्या किया था military department के establish किया था दूसरा उसने north west frontier area पे जो कि राजस्थान और पंजाब वाले एरिया होता है गुजरात वाले एरिया होता है वहां पे उसने अपने soldiers को रखा था क्यों क्यों मंगोज के attack को लो counter कर सेके ठीक तो military department जो था जिसको क्या बोलते दीवाने अर्ज उसको फांट किसने किया था बल बन्य इसको मिद्द किया था इसको कौन किया था इसको भेhein Moto कि विजारत कि किया था भल ब्ल बन्य गेंट इंशार दीवाने इं इंशाफ का मतलब होता था correspondence department जो भी आपके एक्ट्रा जो काम बचते हैं उसको कौन डिल करता था correspondence department उसको head कौन करता था दाविरे मुमालिक इसका founder तो भी नहीं पता चल पाया है लेकिन दाविरे मुमालिक जो था वो दिवाने इंसा डिपार्टमेंट को head करता था मतलब उसके अंडर मे जो भी correspondence की काम होते था किसके अंडर में होते था दाविरे मुमालिक इंडर में फिर देखेए दिवाने इसालत किसने फॉंट किया है दिवाने इसीलत का मतलब क्या होता उसके मार्केट ऒर्हारमेशन पॉलिसी ये सकसी जीजों को karşıya करें जब्वास्ट कंपर 210 शुनियॉस तो यह जो अपने पीपल्स के लिए भी और अपने आर्मी में जो भी इसको सोचता रहता था तो जो भी कमिनिकेशन होनी ते सुल्टान के बीच में उनके लोगों के बीच में इसके लिए कुछ ने सोचा था अलाउदिन ने और उस जिपाट्रों तो क्या बोलते हैं दिवान मुस्तक्राज यह क्या है रवेन्यू डिपार्ट्मेंट आप इसको इस तरीके से वियाद कर सकते हो कि राज कौन खेले का जिसके हाथ में रवेन्यू रहेगा दिवाने मुस्तक्राज और वह क्या है रवेन्यू तो राज कौन खेले का जिसके हाथ में रवेन्यू रहेगा फांड किस ने किया अलाओ दिन खिल जी ने किया फिर से वही ची ठीक वो काफी कुछ किया थे किसके लिए अपने आर्मी वालों के लिए जो उनके शोल्डर्स थे और जो उसके स्टेट में जो पीपल सूथे थे उन सभी लोगों के लिए क्या किया था लोग जिन ने बढ़ी तो उसको तो चलिए आख बंद करके अपने क्या किक कर देना था अलाओ दिन खिल जी तो जो भी मार्के डिपार्टमेंट किसे रिलेटेड रहेगा रियासत से उसको फॉंड कौन किया है अलाओ दिन खिल जी ने फॉंड किया ठीक अगला देखिए दिवाने को ही अब करके रखा था कि पूरे अंटायर दिली सल्दनत में एंड इवेन मुगल अंपायर में भी इन दोनों कर पूरे मेडिवल हिस्ट्री मिलाया जा तो एक डाइनेस्ट्री जो कि सबस्याद एग्रिकल्चर के लिए काम की थी तो कौन थी तो कौन कर रहा है मुहम्माद बिन देवान दिवान बंदगान दिवान दिवानर विडेल दिवान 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 दनगान विल दी इत के यह कैम क्या आएंगे स्लेव इसको ढगत देखना बंदगान इंद्रेकर करते हो कि ए स्लेप करें कि अब जैसे आप नॉर्मल एक बहां सामें लोग बोलते हैं कि ठीक जाओ तुमका मैंने चीज वो खैरात में दे दिया तो मतलब एक तरीके से फील आगता है थोड़ा फ्री वाला ठीक है खैरात में मिल गया था या फिर खैरात से तुमको हमने दे दिया तो खैरात से क्या डिल प्रण में कुछ नहीं चाहिए लेकिन हम यह से उनको दे दिया ठीक है तो खैरात से क्या डिल करेगा चैरिटी डिल करेगा फॉंड किस ने किया था फिर लाइन से यह बैक तूबैक फिर दो बार आश्यों का फिर थार्ट में भी वही है भी फिर देखिए इस्तियाक क्या ह इस्तियाक इसको यह किस डिल करता था पेंशन डिपार्टमेंट से तब इसको इस तरी के साफ़ा करका चलो कि इस्तियाक तो उसको आप इस तरी के साथ रखो कि त्याग त्याग ना किसी चीज को छोड़ना तो आदमी किस अपने स्टेज में आ करके चीजों को लगभग ल मिलता है पेंशन तो इसको अपने क्या रखना है इस्तियाग कोन लोग याद कर लेंगे त्याग नाम से त्याग आद में करता है बुड़ापे में और उसमें क्या मिलता है पेंशन ठीक है तो दिवान ने इस्तियाक मतलग पेंशन से रिलेटेड होगा ओल्ड एज त्यागना उन सब को रिलेट करके अपने क्या रखना है पेंशन इससे कौन डिल करता था फिरो साथ उगलग तो यह सारे डिपार्टमेंट से सारे के सारे इंपॉर्टेंट है कुछ ना कुछ मैंने अग्यित्ती विर्पार्टमेंट था दर फूल शीवा झाल डूर शीफार ओनुर सब मूहीं होता था उसलाने इसका भी होस्पिटल तॉट कि य॥ी और वादम हो रहता था। तो दरूल शिफा का मतलब होता था फ्री हॉस्पिटल ठीक है और इसको फॉंड किसे ने किया था फिर से वही लास्ट में को ने फिरोज सा तुगलक तो एक हमारा एक अलग से हो गया तो टूटल हमने डिपार्टमेंट नों कवर किया ठीक है टू टू ट्री ओर पाइप सिक् को इन सारे के सारी आटे सारी के सारे उन ऊहले में थैक्षाह में क्षël ऑलिदीया ऐसका फावंडुर से मिलाने प्लिदी या फिर त्रू अजखर और इक northern लिए तो आप इसके साथ हमारा history का जो class हमने modern history start किया तो सेमें क्या बता थे कि हम दो portion के एक साथ लहेंगी एक तरफ सिस्ट्रिय अपनी चलेगी दूसरे स्ट्रिके वहा है उसी तरेगे से quality जो रहे गा हमने क्या पढ़ल लिया थो इसमें से रिडेटर है और fundamental rights से अच्छा उन fundamental नाइट में क्या हमको डील करना है चीजों को तो आपने को क्या करना है चीज़ों के अंदर में लेकिन उसको आपने को याद करना स्टार्ट करते हैं कि और उसमें अपने होंगे मैक्सिमा मान के लिए कि तेरा से लिए करके और 51 तक बहुत ज़्यादा जरूली है जिसके अंतर की fundamental राइट भी आ जाता है तो यह पूर्शन बहुत जादे इंपॉर्टेंट होता है तो इसका हम लोगो क्या करना है पूरे तरीके से ट्रिक से चाहे कैसे भी करके हमें इसे अपना पुरा इसका विवस्ता बना करते हैं और अगली क्लास के साथ बने रहिए गाटिल ने जय हिम जय भारत